हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे, वड़कम। फिर से दोबारा वापस आपका मेरे चैनल में, आपके अपने चैनल में efoodrecipe में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक परफेक्ट किचन मेकर के लिए सिर्फ खाने को टेस्टी बनाना ही ही नहीं होता है, बल्कि उसे इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि कैसे वह किचन के काम को कुछ ही समय में पूरा करे और सही से कम चीज़ों को पूरा ख़त्म कर सके। किचन के अलावा भी ऐसे कई काम होते हैं जो रोज़मर्रा के काम हैं और जो हमें बहुत ही मुश्किल लगते हैं करने में और उनको करने का मुझे, हमें या आपको बिल्कुल भी मन नहीं कहता है। जैसे पोछा लगाना हुआ या पंखों को, पंखे को साफ़ करना हुआ, पंखा कितना ऊपर है, कैसे साफ़ करूँ, या अगर मैं मेज़ रखती हूँ या चेयर रखती हूँ कहीं मैं गिर ना जाऊँ, इन सब चीज़ों के बारे में हम अक्सर सोचते हैं और डर लगता है कि मैं इसको कैसे करूँ। तो आज मैं ऐसे ही कुछ काम आपके लिए आसान बनाने के लिए, आपके कामों को आसान बनाने के लिए मैं ये वीडियो लाई हूँ। तो प्लीज़ ये वीडियो ज़रूर देखें और इसको ट्राई करें। मैंने भी इसको ट्राई किया है और करती हूँ और ये बहुत ही यूज़फुल है मेरे लिए। तो एक गृहिणी को या किसी को भी, एक अच्छी वाइफ को, गृहिणी को या कोई भी हो, उसको काम को सुलझाना आना चाहिए। कई बार कुकिंग में ऐसी भी ट्रिक्स का इस्तेमाल करना होता है जिससे आपका बिगड़ा काम बन जाए या कोई भी ऐसा काम हो जिससे आपका काम काम आसान हो जाए और वो परफेक्ट हो जाए, तो आपको आना चाहिए। तो प्लीज़ अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरीके से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। efoodrecipe पे जाइए और बेल आइकॉन पर क्लिक करिए, जिससे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर पाएंगे और नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आप तक पहुंच पाएगा मेरे वीडियो का। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर अभी तक आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो please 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 support me and subscribe my channel. तो चलिए अब हम वीडियो को देखते हैं। तो इसमें ना आपको बोतल का इस्तेमाल करना है, ना हैंगर का इस्तेमाल करना है, ना चेयर का इस्तेमाल करना है, किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। आपको बड़ी ही आसानी से आप अपने पंखे को और पोछे लग, पोछा लगाना या दीवार को साफ़ करना या दरवाज़ों को साफ़ करना है, किसी भी चीज़ को साफ़ करना है तो ये बड़ी आसानी से हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ ये कैसे करना है। सिर्फ आपको एक कंगन लेना है, चूड़ी नहीं लेनी है कांच की, ध्यान में रखिएगा। कंगन लेना है जो आप के पुराने कंगन हो या बेकार पड़े हुए रहते हैं, तो आपको ऐसा कंगन ले लेना है, बिल्कुल इसी तरीके से जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। और मजबूत रहना चाहिए वो। और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम कंगन का इस्तेमाल तो करते ही हैं, सारी गृहिणियाँ हैं जो कंगन का इस्तेमाल करती हैं। तो आपको इस तरीके से एक कंगन ले लेना है और कंगन के अलावा आपको एक डोरी चाहिए। डोरी ना हो तो आप रस्सी या किसी चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या रस्सी भी ना हो आपके पास तो कोई पुराना कपड़ा हो उसको आप फाड़ लीजिए लंबा लंबा, और लंबाई में फाड़ के उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने यहाँ एक पुराना कपड़ा लिया हुआ है। अगर आपके पास कोई भी पुराना कपड़ा हो, अक्सर पुराना कपड़ा रहता ही है हर घर में, चद्दर फट जाती है या कोई भी पुराना कपड़ा फट जाता है तो उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक आपको यहाँ बस चाहिए डंडा, लंबा सा डंडा। तो इतनी ही चीज़ों की आवश्यकता है बस इस चीज़ को बनाने के लिए, इस पोछे को बनाने के लिए। और ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। देखिए आप वीडियो में देखते जाइए बस कैसे ये आपके लिए यूज़फुल साबित हो सकता है। तो आप इसको इस्तेमाल ज़रूर करिए। अब क्या करना है, इस डंडे में आपको इस चूड़ी को इस तरीके से लगा देना है, डाल देना है। इसको ज़्यादा नीचे नहीं डालना है, बस ऊपर तक इस तरीके से रखना है। लगभग आपको तीन इंच तीन इंच डंडे के तीन इंच नीचे तक डालना है चूड़ी को। और उसके बाद इस डोरी से इस चूड़ी को इस तरीके से कस देना है, इस तरीके से बाँध देना है। ये ध्यान में रखिएगा बस कि ये चूड़ी और डंडा अच्छी तरीके से बंधा होना चाहिए कि हमारी चूड़ी इधर उधर ना खसके, हमारा कंगन जो है वो इधर उधर ना खसक पाए। बैंगल को अच्छी तरीके से देखिए बिल्कुल टाइटली बांधना है, ये ध्यान में रखिएगा। आप इसको बांध कर एक बार ऐसे हिला डुला कर देख लीजिएगा कि आपका बैंगल जो है वो हिलना नहीं चाहिए। ये ध्यान में आप ये बात ध्यान में रखिएगा बिल्कुल। तो इसलिए क्योंकि जब हम इसमें कपड़े को डालेंगे तो ये हिलेगा नहीं, तभी हमें हमारा काम अच्छे से हो पाएगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने टाइटली इसको बांध लिया है। आपको भी बिल्कुल इसी तरीके से करना है, ये ध्यान में देखते जाइए। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए अगर अभी तक आपने नहीं किया। मैं आपके लिए इस तरीके से यूज़फुल वीडियो लाती रहूँगी और रेसिपी भी लाऊँगी और यूज़फुल वीडियो भी लाऊँगी जो आपके रोज़मर्रा के काम को आसान बना सकें और बहुत ही चीज़ बहुत ही चीज़ों में आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं मेरे वीडियो। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और अब हम क्या करेंगे, अब हम कपड़े कपड़े जो हम मैंने लिया है या आप जो भी कपड़ा लेंगे उसको इस बैंगल में इस तरीके से डाल देंगे। तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि ये बड़ी आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। और आप पोछे को धुलना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा मगजमारी नहीं करनी पड़ेगी, बस बैंगल्स में से पोछे को निकालिए और वाश करके इसको फैला दीजिए। जब सूख जाए फिर से आप इसको बैंगल में डालकर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल इस तरीके से आपको इस बैंगल में अपने कपड़े को डाल देना है और बस हमारा पोछा तैयार हो गया। देखिए बिल्कुल इसी तरीके से आपको बैंगल में डाल देना है। आधा पार्ट आ, मतलब आधे आधे में करके बैंगल में लगा देना है कपड़े को, बिल्कुल इसी तरीके से लगा देना है। और मैंने आपको करके ही नहीं दिखाया, मैं आपको इसको इस्तेमाल करके भी दिखाऊंगी। तो आप वीडियो में देखिए कि मैंने कैसे इसको लगाया है और मैं कैसे इसको इस्तेमाल करती हूँ या आप भी कैसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप इसको इस्तेमाल ज़रूर करिए। इस तरीके से अपने रोज़मर्रा के काम को आसान बनाइए। पंखा साफ़ करना है, दीवार साफ़ करना है या दरवाजे भी गंदे हो जाते हैं, जाले वगैरह है जो भी आपके घर में है, तो आप इसको इस चीज़ से इसको सारी चीज़ों को बड़ी आसानी से साफ़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको इस तरीके से रबड़ भी लगा सकते हैं ऊपर, डंडे के ऊपर कपड़े को ऐसे मोड़ दीजिए और कपड़े के ऊपर रबड़ लगा दीजिए। और अगर आपके पास रबड़ नहीं है तो इसको भी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
बस आपका बैंगल जो है और डंडा टाइटली बंधे होने चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। देखिए हमारा पोछा बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए आप पानी में डालिए, इसको धोइए और इस तरीके से आप पोछा लगाइए। देखिए कितना परफेक्टली बनकर तैयार हो गया है। तो यकीन मानिए ये बहुत ही आसान तरीका है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। और आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट ज़रूर किया करिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है, नहीं लगती है, या मेरा तरीका अच्छा लगता है, नहीं लगता है, तो आप मुझे ज़रूर बताइए कि मैम आपके वीडियो में ये कमी है, ऐसा है, वैसा है, जिससे मुझे और भी, जैसे मैं आपके लिए और अच्छा वीडियो बना सकूँ। तो देखिए इस तरीके से आप अपने कबर्ड के या कुछ भी हुआ, आप इसको अच्छे तरीके से इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं, या जित कितनी भी ऊंचाई पर है तो आपको जितनी ऊंचाई चाहिए आप उतना बड़ा डंडा लगा सकते हैं। और देखिए इस तरीके से ऊपर है, नीचे है, चाहे जहाँ है आपको साफ़ करना है, इस तरीके से अच्छे से आप साफ़ कर सकते हैं। और मेन बात यह है कि इस कपड़े को आप अच्छे से निकाल लीजिए और इसको वॉश भी कर लीजिए, वॉश करके फैला दीजिए और जब सूख जाए तो फिर से आप इसको बैंगल में डालकर यूज कर लीजिए। देखिए इस तरीके से दीवार वगैरह या कुछ भी आपको साफ़ करना है तो आप साफ़ कर सकते हैं। नीचे है, ऊपर है, पंखे को भी देखो, देखिए पंखे को भी आप इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। या पंखे को आपको साफ़ करना है तो आप इसमें छोटा कपड़ा भी लगा सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये तरीका आपके लिए हेल्पफुल हुआ कि नहीं हुआ। प्लीज़ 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 कमेंट ज़रूर किया करिए और मुझे ढेर सारा सपोर्ट दीजिए, मेरे चैनल को सपोर्ट दीजिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like, share, subscribe. Thanks for watching my video. तो मेरे चैनल पर इस तरह बने रहिए, आप लोग का प्यार चाहिए बस। देखिए इस तरीके से डोर को भी साफ़ कर सकते हैं। तो thanks for watching, bye bye. Please like, share and subscribe.